नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study iq में। आज हम लोग एक बहुत ही दिलचस्प चर्चा करने वाले हैं, अगेन जुड़ी हुई है अफगानिस्तान के साथ। अफगानिस्तान में हम जानते हैं कि तालिबान का कब्जा हो चुका है और हम लोगों ने मल्टीपल डायमेंशंस डिस्कस किए हैं। अब ये क्यों जरूरी है, देखिए एग्जाम पर्सपेक्टिव से सवाल कुछ भी आ सकते हैं। अफगानिस्तान एक काफी हॉट टॉपिक है, तो उससे जुड़े हुए आईआर के सवाल मल्टीपल डायमेंशंस में आ सकते हैं। हम लोगों ने चर्चा की है तालिबान का जो कब्जा हुआ है अफगानिस्तान में, उसका क्या इंप्लीकेशन हो सकता है ऑल ओवर द वर्ल्ड, क्या इंप्लीकेशन हो सकता है ऑन इंडिया, क्या इंप्लीकेशन हो सकता है विद रिस्पेक्ट टू पाकिस्तान। हम लोगों ने ताजिकिस्तान की भी बात की है, आसियान की भी बात की है। आज हम लोग बात करेंगे about Taliban takeover and its impact on regional organisation. अब टिपिकली हम लोग यहाँ पे बात करने वाले SAARC मेंबरशिप को लेकर, लेकिन अंत में मैं एक जनरलाइज डिस्कशन भी आपके साथ करने वाला हूं। तो हमारा आज का जो लेक्चर का एजेंडा रहेगा, तालिबान टेक ओवर की वजह से क्या अफगानिस्तान की SAARC मेंबरशिप खतरे में है। अब यहां पे एक सवाल उठता है, अगर किसी कंट्री में डोमेस्टिक पॉलिटिकल चेंज हो जाए, डोमेस्टिक पॉलिटिकल अपहीवल आ जाए, तो क्या उसकी जो मेंबरशिप होती है रीजनल ऑर्गेनाइजेशन में वो खतरे में आ जाती है? इस सवाल का जवाब देंगे और इस चीज के ऊपर एक एनालिसिस करेंगे कि क्या आगे चल के अफगानिस्तान SAARC से बाहर हो सकता है। तो ये रहेगा हमारा एजेंडा आज की चर्चा का। ये सारी इंफॉर्मेशन लेने के लिए मेरे साथ बने रहिए study iq पर। मैं हूं आपका दोस्त राहुल सायगांवकर। आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इस पर्टिकुलर आईडी पे। और अगर आप एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स लाइक यूपीएससी और state PSC, just go to studyiq dot com और download the app from Google Play Store. We are running lot of discounts in the month of September first week. चलिए चर्चा शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं SAARC के बारे में और फिर हम लोग एनालिसिस करेंगे तालिबान इंपैक्ट ऑन SAARC. अगर SAARC की बात करें, South Asian Association for Regional Cooperation, SAARC, ये शुरुआत हुआ था इस ऑर्गेनाइजेशन की 1985। ये एक जियो पॉलिटिकल और जियो इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन है। प्राइमरीली यहाँ पे 8 कंट्रीज है और मैंने आपको बताया इन 8 कंट्रीज को याद कैसे रखना है। आपको एक्रोनिम भी बताया था मैंने, M B B S P A I N, और वहां पे मैंने आपको बताया था एम यहाँ पे याद रखना है मालदीव्स है। इसके अलावा बांग्लादेश, भूटान, श्रीलंका और PAN is Pakistan, Afghanistan, India and Nepal. तो ये 8 कंट्रीज है। आपको ध्यान रखना है कि शुरुआत में 1985 में जब ये ऑर्गेनाइजेशन बना था तो इसमें केवल 7 कंट्रीज थी। अफगानिस्तान को देर से ऐड किया गया। अफगानिस्तान इसमें ऐड हुआ था 2007 में और केवल एक ही मेंबर है जो ऐड हुआ है लेटर ऑन 2007 में। अब आपको ध्यान में ये रखना है कि 2001 से 2021 तक अगर हम लोग अफगानिस्तान की बात करें तो Afghanistan was under the security blanket of United States of America, isn't it? अब इसी के चलते हम लोगों ने काफी ज्यादा इन्वेस्टमेंट भी यहाँ पे की थी। तो यहाँ पे एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट रन कर रहे थे, मोर और लेस यूनाइटेड स्टेट्स हम लोग कह सकते हैं। शुरुआत में प्रेसिडेंट थे हामिद करजाई, अभी अशरफ घनी थे। तो यहाँ पे अफगानिस्तान की जो एंगेजमेंट थी SAARC के साथ वो काफी स्तर तक इंप्रूव हो चुकी थी। काफी इनिशिएटिव्स में Afghanistan was involve with SAARC. लेकिन अब सवाल यह आ चुका है कि तालिबान टेक ओवर के बाद क्या होगा, ये तो हम लोग थोड़ी देर में बात करेंगे, लेकिन हम लोग यहाँ पे SAARC के बारे में चर्चा करेंगे फ्रॉम इंडियन पर्सपेक्टिव, क्योंकि हमारा जो डिस्कशन का आज का एजेंडा है उसमें हम लोग इंडियन पर्सपेक्टिव के ऊपर फोकस करने वाले हैं, again, uh, with respect to examination. देखिए, जब SAARC की शुरुआत हुई थी 1985 में, मैं कह सकता हूं कि इसकी नींव रखी थी 1984 में, क्या इंडिया ने इसको लीड किया था? नहीं, क्योंकि India was apprehensive. In fact India ने इसका ज्यादा समर्थन नहीं किया था, मैं कह सकता हूं कि ज्यादा एंथुजियास्टिक नहीं थे। अब क्यों? क्योंकि अंडरस्टैंडेबल सी बात है, इस चीज को छेड़ा था शुरुआत में श्रीलंका और बांग्लादेश ने कि हम लोग एक रीजनल ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं, तो इंडिया ऑन बोर्ड हो गया। लेकिन शुरुआती दौर में इंडिया काफी शक की निगाहों से देखता था टुवर्ड्स SAARC. अब ये क्यों होता है? देखिए, सबसे बड़ा फैक्टर है, आप इंडिया को देखिए, साउथ एशिया के सेंटर में आता है और बाकी जो भी कंट्रीज है जैसे कि अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, भूटान, नेपाल, ये सारी जो छोटी-छोटी कंट्रीज है, अगर इंडिया को आप कंपेयर करोगे diplomatically, militarily, economically, political clout के पर्सपेक्टिव से, तो इंडिया काफी बड़ा था इन कंट्रीज के मुकाबले में। तो इंडिया को ये लगता था कि ये छोटी-छोटी कंट्रीज है इंडिया के खिलाफ गैंग अप कर सकती है, तो इसके चलते इंडिया काफी एप्रीहेंसिव रहा फ्रॉम 1985 टू 1991। लेकिन 1991 के बाद इंडिया काफी एंथुजियास्टिक बन गया। अब ये हमारे फायदे में भी था क्योंकि एंथुजियाज्म का फेज था हमारा 1991 के बाद, क्योंकि हम लोगों ने एलपीजी रिफॉर्म्स लाए थे, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन। उसके बाद इंडिया अपना खुद का बिजनेस भी स्प्रेड करना चाह रहा था। हम लोगों ने काफ़ी चेंज इन पॉलिसी भी लाई। 1992 में हम लोगों ने लुक ईस्ट पॉलिसी लाई। उसके बाद गुजराल डॉक्ट्रिन आई 1996 में। गुजराल डॉक्ट्रिन के तहत हम लोगों ने कहा कि नेबर्स को हम लोग मदद करेंगे, यानी कि पड़ोसी को हम लोग मदद करेंगे और उनसे कुछ एक्सपेक्ट नहीं करेंगे। तो एंथुजियाज्म काफ़ी चलता रहा, मैं कह सकता हूँ, अ, till 1999 India was very enthusiastic, a little, uh, before that also. लेकिन इसके बाद इंडिया को बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट मिली फ्रॉम SAARC रीजन, इसीलिए इंडिया SAARC माइनस पाकिस्तान का अप्रोच फॉलो करता है। 1997 में इंडिया ने बिम्स्टेक बनाया। अब डिसअपॉइंटमेंट क्यों हुई? देखिए, दो बहुत बड़ी चीजें। एक तो मैंने बता दी कि इंडिया का साइज इतना बहुत बड़ा था कि दूसरे कंट्रीज, पहले इंडिया एप्रीहेंसिव था, बाद में दूसरे कंट्रीज एप्रीहेंसिव होने लगे। इसके साथ ही साथ इस पूरे साउथ एशियन रीजन में इंडिया पाकिस्तान की जो डायनामिक्स है, इसने SAARC को मूव होने से बहुत हद तक रोक रखा है। अब ये डिसअपॉइंटमेंट जो है, ये डिसअपॉइंटमेंट चलती हुई जा रही है पिछले 20 सालों से, और हम लोग कह सकते हैं it has come to fore in last 6 to 7 years. अगर आप SAARC समिट्स की बात करें, देखिए 1985 से अभी तक 19 समिट हो चुकी है और 19 समिट हुई थी 2016 में, 19 समिट प्लान हुई थी 2016 में।
इस्लामाबाद में, जो कैंसिल हो चुकी थी। अब ये क्यों हुआ था? Because of the Pathankot and Uri incident. उसके बाद से अभी तक जो ट्वेंटियथ समिट है वो अभी तक फाइनलाइज नहीं हुई है। ऑल्दो ट्वेंटियथ समिट का भी होस्ट पाकिस्तान ही है, अभी इसकी डेट फाइनलाइज नहीं हुई है। आप देख सकते हो कि 2016 से there has been no summit. In fact मैं कह सकता हूँ 2014 के बाद कोई समिट नहीं हुई है, 2016 की तो कैंसिल हो चुकी थी। तो इस हद तक डिसअपॉइंटमेंट है इंडिया के साथ। अब इंडिया क्या फॉलो कर रहा है? इंडिया फॉलो कर रहा है SAARC माइनस पाकिस्तान का अप्रोच। हम लोग एग्जाम्पल दे सकते हैं बिम्स्टेक का, मीकोंग गंगा कोऑपरेशन का, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन हैं जहां पे इंडिया पाकिस्तान को साइडलाइन कर कर, जैसे कि सासेक हो गया, बहुत सारी चीजों में प्रमोट कर रहा है। लेकिन अब एक नया डायनामिक आ चुका है विथ रिस्पेक्ट टू तालिबान, क्योंकि SAARC माइनस पाकिस्तान में अभी भी सात कंट्रीज रह जाएंगी और उस सात कंट्री में एक रहेगा अफगानिस्तान भी। अभी अफगानिस्तान में तालिबान का कब्जा हो चुका है, तो इस चीज के चलते अब आगे चल के एक पॉसिबिलिटी है कि SAARC minus Pakistan minus Afghanistan approach follow हो सके या फिर एक डेवलप हो सकता है आगे चल के। इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहला सवाल, अफगानिस्तान में जो तालिबान का कब्जा हुआ है, क्या उसके चलते अफगानिस्तान की मेंबरशिप डायरेक्टली खारिज हो जाएगी SAARC से? Question is, do countries membership from regional platform it goes off just because there is a domestic political change? The answer would be no. कहीं पे भी कन्वेंशनली बात कर रहा हूं मैं, इन जनरल अगर यूनाइटेड नेशंस की बात हो, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की बात हो, डोमेस्टिक पॉलिटिकल चेंज हुआ है तो उनकी मेंबरशिप खत्म नहीं होती। तो आपको यह समझना है कि अभी फिलहाल Afghanistan is a member of SAARC, it is a part and parcel of SAARC, लेकिन उसकी मेंबरशिप खतरे में आ सकती है। क्यों? क्योंकि तालिबान का कैप्चर जो हो चुका है, अभी डिप्लोमेट्स और एक्सपर्ट्स ये कहते हैं the entire fate of Afghanistan membership as well as future of SAARC it depends on Taliban. अब सबकी नजर इसी पे है कि तालिबान किस तरह अफगानिस्तान को गवर्न करेगा। ऑल्दो जब से तालिबान का कब्जा हुआ है पंद्रह अगस्त से, कुछ ही हफ्ते हुए अभी, इनिशियल पीरियड है, वहां पे ऑलरेडी एक पंजशीर वैली से रेजिस्टेंस भी चल रहा है, तो आगे चल के जिस किस तरह अनवेल होगी यहाँ पे डेवलपमेंट, हम तो उसके ऊपर नजर रखे रहेंगे। लेकिन तालिबान किस तरह की एक सरकार बनाएगा उसके ऊपर बहुत हद तक उसका फ्यूचर निर्भर रहेगा इन SAARC, ये कहते हैं डिप्लोमेट्स और एक्सपर्ट्स। और अगर हम लोग बात करें saarc summit की, जो ट्वेंटियथ saarc summit है उसका होस्ट फिर से पाकिस्तान है और होस्ट कंट्री होती है जो मेंबर्स को इनवाइट भेजता है। अब इससे हम लोग एक अंदेशा लगा सकते हैं कि Pakistan will obviously send an invite to Afghanistan, yes, और बाकी कंट्रीज को भी जाएगा, इंडिया को भी आएगा। देन इस मीटिंग में क्या हो सकता है, क्योंकि अगर SAARC के जो भी डिसीजंस होते हैं वो यूनानिमिटी से होते हैं, यानी कि सहमति से होते हैं, सारी पार्टीज की सहमति होनी चाहिए। अगर अफगानिस्तान इज ऑल्सो इनवाइटेड तो अफगानिस्तान की फेट के बारे में डिसाइड करना है तो अफगानिस्तान पार्टी रहे, रहेगा नहीं रहेगा, ये बहुत जरूरी डेवलपमेंट रहेगी। तो ये तो आने वाले समय में हमें पता चलेगा।
लेकिन ये काफी जरूरी रहेगा for the future of Afghanistan in entire SAARC. तो यूनानिमसली क्या डिसीजन होगा एट saarc summit, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। लेकिन हमें कुछ पॉसिबिलिटीज के बारे में बात करने की काफी जरूरत है। अब पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है? देखिए ये है SAARC रीजन, इसमें मैंने आपको बताया कि इंडिया को अब देखिए, इंडिया का शेयर साइज, इंडिया की sheer capability, economic, military, political capability काफी ज्यादा है in comparison to other countries. अब एक पॉसिबिलिटी है in the twentieth SAARC summit कि SAARC वुड रिमेन, यानी कि अफगानिस्तान में जो तालिबान सरकार है अगर वो इंक्लूसिव गवर्नमेंट बनाएंगे तो एंटायर रीजन बना रहेगा, SAARC भी वैसे ही रहेगा, एट मेंबर्स ही रहेंगे। लेकिन अगर अफगानिस्तान इंक्लूसिव गवर्नमेंट नहीं बनाएगा, पाकिस्तान उसे कंटिन्यूअसली समर्थन करता रहेगा, then there is a possibility कि ये पूरा एरिया SAARC में से हट सकता है and we might see a development something like this, यानी कि SAARC minus Pakistan minus Afghanistan approach being followed in future. अब ये तो पॉसिबल फ्यूचर है। इंडिया का क्या रवैया रहा है इस पे? हम लोगों ने देखा है कि इंडिया का पर्सपेक्टिव क्या रहा है। पहले अप्रीहेंसिव रहे हैं SAARC को लेकर, फिर काफी एंथुजियाज्म दिखाई, लीडरशिप लेने की कोशिश की, लेकिन पाकिस्तान की वजह से काफी डिसअपॉइंटमेंट हमें मिली है। अभी फिलहाल 2021 में इंडिया का क्या रवैया रहा है? देखिए, रिसेंटली इंडियन एनवॉय ने मीट किया तालिबान लीडर के साथ, मोहम्मद अब्बास स्टैनिकजाई के साथ, और ये डेवलपमेंट हुई है अगस्त थर्टी फर्स्ट 2021 की डेवलपमेंट है। इनफैक्ट इससे पहले भी हम लोगों ने चर्चा की है, इंडिया ने एक डिप्लोमेटिक चैनल ओपन किया था तालिबान के साथ। पहले ही तालिबान के जो लीडर है मोहम्मद अब्बास स्टैनिकजाई, उन्होंने कहा कि हम इंडिया के साथ रिश्ते अच्छे रखना चाहते हैं, good ties specially trade related, we want them to continue. और हाल ही में इंडियन एनवॉय की भी मीटिंग हुई है again with the same leader. अब ये सब क्या दर्शाता है कि India is showing steps towards some sort of concession, यानी कि, अ, तालिबान के साथ हमारी पॉलिसी रिवर्स करने की तरफ थोड़ा सा एक अंदेशा जरूर मिल चुका है। लेकिन इस पूरे मैटर को अगर हम लोग एक मैक्रो पर्सपेक्टिव से देखेंगे तो इंडिया एक बहुत ही ट्रिकी पोजीशन में रहेगा, क्योंकि अगर, अ, तालिबान गवर्नमेंट को इंडिया ये कहे कि हम SAARC से हटा देंगे, देन जो भी हमारी बातचीत चल रही है तालिबान के साथ, अ, उसके ऊपर एक प्रश्न चिन्ह उठ जाएगा, और कंप्लीट समर्थन करेंगे तो उससे भी, अ, एक इंडिया की इमेज के ऊपर एक सवाल जरूर पड़ेगा। तो India is going to tread a very cautious path here. तो आगे चल के saarc summit में क्या होगा ये तो काफी इंटरेस्टिंग चीज रहेगी, हम सबकी नजर उस पर रहेगी। So let's wait and watch whether Afghanistan will be a part of SAARC और नॉट। जब भी ये saarc summit होगी तो हमारी उसके ऊपर नजर रहेगी और हम आपके लिए study iq पर उस डेवलपमेंट को कंपल्सरीली कवर करेंगे। लेकिन मैं अपनी चर्चा एंड करना चाहूंगा एक पर्टिकुलर चीज के साथ, और ये स्पेशली एस्पिरेंट्स को आपको ध्यान में रखना है। मैंने अभी चर्चा की SAARC की, right? Is it just SAARC? आपको याद रखना है कि नहीं, SAARC में ऑलरेडी अफगानिस्तान मेंबर है, तो हम लोग SAARC पर्सपेक्टिव से बात कर रहे हैं, will Afghanistan be a part of SAARC और नॉट। लेकिन आपको याद रखना है कि तालिबान टेक ओवर जो हुआ है अफगानिस्तान में, उससे ना सिर्फ SAARC में लेकिन दूसरी जगह जो भी रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है, जो भी इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें अफगानिस्तान एक पार्ट एंड पार्सल है, जिसमें अफगानिस्तान एक मेंबर है, उन सब के ऊपर एक प्रश्न चिन्ह लग जाएगा। जैसे कि ऑलरेडी वो मेंबर है आईसीमॉड में, international centre for integrated mountain development, जहां पे हिमालयन डेवलपमेंट के लिए साउथ एशियन कंट्रीज साथ में आए हैं, उसके ऊपर भी एक प्रश्न चिन्ह आ जाएगा। इकोनॉमिक कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जिसमें अफगानिस्तान एक पार्ट है, उस पर भी एक प्रश्न चिन्ह आ जाएगा, अफगानिस्तान मेंबर रहेगा या नहीं, उसे फायदे इस ऑर्गेनाइजेशन से मिलेंगे नहीं। अफगानिस्तान मेंबर है एशियन डेवलपमेंट बैंक का भी, क्या वहां से उन्हें फायदे मिलेंगे अगर तालिबान गवर्नमेंट बनी रहेगी? किस तरह की तालिबान सरकार बनी रहेगी उसकी भी नजर रहेगी एडीबी की, और उससे फंड्स मिलेंगे या नहीं ये डिसाइड होगा। और जैसे कि ऑर्गेनाइजेशन से ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन, शायद यहाँ पे ज्यादा कुछ प्रॉब्लम्स ना हो, बट स्टिल जो भी दूसरी ऑर्गेनाइजेशन है जहां पे Afghanistan is a part and parcel, उन सब पे एक प्रश्न चिन्ह जरूर उठ जाता है। So let's wait and watch for the things to unveil in Afghanistan under the Taliban rule. Till then, that is it from my side. Thank you very much. Jai Hind.